स्टूडेंट सेल बायो की अगर इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात करने की कोशिश करें तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन बहुत इंपॉर्टेंट, उसके साथ न्यूरोट्रांसमीटर, मेम्ब्रेन का पोटेंशियल, न्यूरोट्रांस इंटीग्रेटेड स्टडी करनी है, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना, जोड़ के पढ़ना है, ठीक है। मेम्ब्रेन पढ़नी है तो मेम्ब्रेन के साथ साथ मेम्ब्रेन पोटेंशियल, मेम्ब्रेन पोटेंशियल पढ़ा जाएगा तो मेम्ब्रेन पे रिसेप्टर्स होते हैं, आइनोट्रोपिक, मेटाबोट्रोपिक दोनों तरीके के हो सकते हैं, रिसेप्टर, रिसेप्टर का स्ट्रक्चर, ठीक है। उसके बाद हाँ, एबीओ ब्लड ग्रुप में ब्लड ग्रुप्स में क्या क्या मॉडिफिकेशंस होती हैं शुगर की, वो मॉडिफिकेशंस पढ़नी है। उसके बाद हाँ, transport across plasma membrane, plasma membrane deal करेंगे तो आपको वो चीज़ें देखनी है। मेम्ब्रेन पोटेंशियल मैंने बता दिया, और जो प्रोसेसेस होती हैं थ्रू प्लाज्मा मेम्ब्रेन, लाइक आपने देख लिया कि ट्रांसपोर्ट हो रहा है इन चीज़ों का, तो जिनका नहीं हो पा रहा उनका कैसे हो रहा है, लाइक सिंपल डिफ्यूजन पढ़ना है कि ठीक है गैसेस थी तो चलेगी, फैसिलिटेटेड पढ़ना है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट पढ़ना है। जब आप ये ट्रांसपोर्ट पढ़ लोगे तो फिर आप देखोगे कि जो रिसेप्टर लगा था उसका क्या फेट है, उस रिसेप्टर का क्या होता है। तो एक्सोसाइटोसिस पढ़ना है, एंडोसाइटोसिस पढ़ना है, फेट ऑफ रिसेप्टर पढ़ना है। फिर एक बार ऑर्गेनेल सारी देखनी है, ऑर्गेनेल्स में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना, लेकिन कुछ ऑर्गेनेल जैसे गोल्जी हो गई, ई आर हो गई, माइटोकॉन्ड्रिया, जहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें हो रही हैं इनको एक बार ध्यान से देखना है। उसके बाद आ, आपको हाँ राइबोसोम्स, राइबोसोम्स में बेसिकली वो राइबोसोम इतना इंपॉर्टेंट नहीं जितना ट्रांसलोकेशन का पार्ट इंपॉर्टेंट है। जो सॉर्टिंग वाला पार्ट है वो सॉर्टिंग वाला पार्ट पूरा देख के जाना है इसमें आपको। और, और मैं कहूँगी साइटोस्केलेटन में एक बार डिफरेंस कर लीजिएगा तीनों चीज़ों में, लाइक माइक्रोफिलामेंट में, माइक्रोट्यूब्यूल्स में और इंटरमीडिएट फिलामेंट में। सीधा आप वो बनाइए एक टेबल टाइप की कि आपके माइक्रोट्यूब्यूल्स में क्या क्या आ रहे हैं और माइक्रोफिलामेंट में। एक बार सेंट्रियोल देखेंगे आप कि प्लांट्स और एनिमल्स में सेंट्रियोल के लेवल पे क्या डिफरेंस है। जब बात कर ली इतनी कि ठीक है सेल को कुछ तो सपोर्ट दे रहा है, तो अगर सपोर्ट दे रहा है तो अंदर की सपोर्ट ठीक है, लेकिन सेल टू सेल कैसे सपोर्ट है, लाइक जुड़े कैसे हैं आपस में, राइट। तो वो सेल जंक्शंस पढ़ने हैं वहाँ पे। फिर से कह रही हूँ इंटीग्रेटेड स्टडी होनी है, डेप्थ में नहीं जाना, इंटीग्रेटेड लाइक जोड़ एक को पेज उठाइए, पूरा रिवीजन कर जाइए एक साथ, ठीक है। सेल जंक्शंस पढ़ने हैं, जंक्शंस पढ़ोगे तो कैम्स भी आएंगे, लाइक एडहेशन मॉलिक्यूल्स, ऊपर ऊपर का देखना है सिर्फ। सिग्नलिंग की बात करें, सब सिग्नलिंग इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन जीपीसीआर बहुत इंपॉर्टेंट है, एमटॉर पाथवे इंपॉर्टेंट है, आरटीके पाथवे इंपॉर्टेंट है, उसी में जो आपकी नाइट्रिक ऑक्साइड वाली पूरी पाथवे जाती है वो इंपॉर्टेंट है, आयन चैनल और एंजाइम लिंक्ड रिसेप्टर थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें देखनी है। फिर हाँ, अगर हमने अपने में बात कर ली, अगर थोड़ा सा अपने गट की तरफ जाएं, वहाँ इकोलाई बैठा हुआ है तो इकोलाई कैसे बात कर रहा है दूसरे इकोलाई के साथ, या जब हम एंटीबायोटिक्स डालते हैं तो इकोलाई हैज़ टू कम्युनिकेट ना कि कुछ, कुछ स्ट्रेस आ रहा है तो हो सकता है बायोफिल्म बन रही हो इकोलाई के अंदर, इसीलिए हम कभी कभी ट्रीट नहीं हो पाते किसी किसी एंटीबायोटिक से। तो two component pathway like quorum sensing बात करनी है, कोरम क्वेंचिंग की बात हो जाएगी वहाँ पे, ठीक है। उसके बाद सेल साइकिल, हाँ सेल साइकिल को इंटीग्रेटेड पढ़ा जाएगा cell signalling like cell division के साथ। तो पहले आप डिवीजन पढ़ोगे, माइटोसिस मियोसिस में आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि सेग्रीगेशन ऑफ क्रोमेटिड और सेग्रीगेशन ऑफ क्रोमोसोम्स कब हो रहा है। मेटाफेज में जब प्लेट पे अरेंज होते हैं तो कितने क्रोमोसोम्स होते हैं, क्योंकि वही क्वेश्चन है। एनाफेज पे अटैच होते हैं तो कितने क्रोमोसोम होते हैं, सेग्रीगेशन कौन से फेज में होता है, और माइटोसिस मियोसिस में किस में दो पार्ट होते हैं, किसमें एक ही पार्ट में पूरी चीज़ कंक्लूड हो जाती है। सेल साइकिल की बात करें, रेटिनोब्लास्टोमा, पी फिफ्टी थ्री, एक बार इनको ध्यान से देख लेना, इनसे इंटीग्रेटेड चीज़ें। अब देखना है कि ठीक है कौन सी सिग्नलिंग में आके पी फिफ्टी थ्री कुछ काम कर रहा था हमारे, कहाँ वो जाके एपोप्टोसिस में उसका असली एग्जीक्यूशन दिखेगा, तो एपोप्टोसिस भी पढ़ना है। मतलब बेसिकली बहुत अंदर नहीं जाना, लेकिन सुपरफिशियल लेवल पे टच सबको करना है ऐसे कि एक स्टोरी क्रिएट हो। अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो बहुत प्रॉब्लम आएगी, इसलिए पहले सबसे पहले कुछ ऐसा रखिए जिसको रिवाइज़ किया जा सके। Anything which can not be revised उसे नोट्स में कंसीडर नहीं कर सकते, वो बस आप अपना टाइम लाइक खुश हो रहे हैं आप पढ़ के, ठीक है। Thank you. ये वाली यूनिट यहाँ ख़त्म होती है, दूसरी बताती हूँ अभी।